नमस्कार दोस्तों, PRAKASH SIR HINDI YouTube channel पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम सीएम भजनलाल शर्मा के द्वारा जो नई योजनाएं और नई घोषणाएं की गई हैं उनके बारे में जानकारी लेने वाले हैं। दोस्तों, यदि आप राजस्थान से बिलोंग करते हैं तो अवश्य ये वीडियो आपके लिए बहुत ही अति महत्वपूर्ण होने वाला है, इसलिए आप बिना किसी स्किप वीडियो को पूरा अवश्य देखें। दोस्तों, जनाधार को लेकर के एक न्यू अपडेट आ चुकी है। इस अपडेट के बारे में यदि आप जानकारी नहीं लेते हैं तो अवश्य ही किसी न किसी प्रकार से आप जनाधार की जो ये अपडेट है इससे अनभिज्ञ रह जाएंगे। और यदि आप जनाधार की इस अपडेट को नहीं जानते हैं और किसी भी प्रकार से आपके जनाधार में कोई कमी है तो दोस्तों आप केंद्र और राज्य सरकार की जो भी 160 योजनाएं संचालित की जा रही हैं और इन 160 योजनाओं का लाभ इस जनाधार से मिलता है, उस लाभ से आप वंचित रह जाएंगे। दोस्तों, जनाधार को लेकर के जो नई अपडेट आई है उसके बारे में हम वीडियो में जानकारी लेंगे। जनाधार की किसी भी प्रकार की यदि समस्या है तो आप घर बैठे उसका किस प्रकार से समाधान कर सकते हैं उसके बारे में भी मैं आपको जानकारी देने वाला हूं। और जनाधार की ई के वाई सी के बारे में सरकार ने बहुत ही बड़ा एक अपडेट दिया है। इस अपडेट को आप अवश्य ही जानें। यदि आप जनाधार की इस नई अपडेट के बारे में जानकारी नहीं लेते हैं तो अवश्य ही किसी न किसी प्रकार से आपके जनाधार में यदि कोई कमी है तो आप केंद्र और राज्य सरकार की जो 160 सरकारी योजनाएं संचालित की जा रही है इनके आप लाभ से वंचित रह जाएंगे। यानी कि आपको khadya Suraksha से जो राशन मिलता है वो राशन मिलना भी आपका बंद हो जाएगा, इसलिए आप पूरी जानकारी अवश्य ले लें। दोस्तों, राशन कार्ड के बारे में हम जानकारी यहाँ पर लेंगे। ये काम कर लो वरना राशन कार्ड आपका बंद हो जाएगा। तो राशन कार्ड में हमारे को क्या कुछ काम करना है ताकि हमारे को राशन जो मिल रहा है वो मिलता रहे। यदि आपको राशन कार्ड में से राशन नहीं मिलता है तो भी आप यदि काम करते हैं तो अवश्य ही आपको khadya Suraksha से राशन मिलना शुरू हो जाएगा। और यदि आपको राशन कार्ड से राशन मिल रहा है और आप ये काम नहीं करते तो आपका जो राशन कार्ड है वो बंद हो जाएगा। तो दोस्तों, अवश्य इसकी जानकारी आप लें ताकि आपको राशन कार्ड से मिलने वाला जो free ration है वो आपको मिलता रहे। और 35 किलो गेहूं चावल फ्री किस प्रकार से हम ले सकते हैं उसके बारे में भी हम जानकारी लेने वाले हैं। और सात चीज़ें कौन-कौन सी क्या फ्री मिल रही हैं, किस प्रकार से मिल रही हैं, उसकी जानकारी भी हम लेने वाले हैं। तो दोस्तों, इन सब के बारे में आप जानकारी लें उससे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर ऑल पर क्लिक अवश्य कर लें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन भी आप तक पहुंच सके। वीडियो को टेलीग्राम, व्हाट्सएप, फेसबुक के माध्यम से अन्य लोगों तक भी आप सेंड अवश्य करें ताकि राशन कार्ड से संबंधित और जनाधार से संबंधित जो नई अपडेट आई है वो नई अपडेट सभी तक पहुंच सके, ताकि सभी लोग जनाधार में इस न्यू अपडेट की जानकारी लेकर के अपने जनाधार को अपडेट कर लें और राशन कार्ड से संबंधित जो अपडेट आई है उससे संबंधित भी सबको जानकारी हो जाए और किस प्रकार से सात चीज़ें बिल्कुल फ्री ले सकते हैं, 35 किलो गेहूं चावल किस प्रकार से फ्री ले सकते हैं, उसकी जानकारी सभी लोगों तक अवश्य पहुंचनी चाहिए। इसलिए आप वीडियो को अन्य लोगों तक भी आप सेंड जरूर करें।
दोस्तों, बिना किसी देरी के हम जानकारी लेते हैं। तो ये कार्ड है, ये बहुत ही ज़रूरी कार्ड है। दोस्तों, आप यहाँ पर देख पा रहे हैं ये जनाधार है जो कि बहुत ही ज़रूरी है। इस जनाधार के माध्यम से केंद्र और राज्य की जो 160 योजनाएं संचालित की जा रही हैं, इनका लाभ इसी जनाधार से मिलता है। और इसी को लेकर के एक बहुत ही बड़ी अपडेट राजस्थान की सरकार ने निकाली है, निकल करके आई है। जनाधार एक नंबर एक कार्ड और एक पहचान है, मेरा अधिकार मेरे साथ है, जो कि एक ऐसा कार्ड है जो कि बहुत ही ज़रूरी है। दोस्तों, जनाधार को लेकर के राज्य सरकार ने पहले एक बात कही थी कि संशोधन कलेक्टर के माध्यम से किया जा सकेगा, यानी कि जनाधार में एक बार जन्म तारीख, नाम और जाति भरने के बाद उसमें ई मित्र के माध्यम से संशोधन करने पर लोग रोक लगा दी गई थी और कहा गया था सरकार के द्वारा किसी भी प्रकार से जनाधार में यदि आपको संशोधन करवाना है तो उसको, उसका संशोधन केवल कलेक्टर ही कर सकेगा। लेकिन दोस्तों, अब इसके अंदर कुछ सरकार ने फिर से संशोधन किया है, जिसके बारे में हम यहाँ पर जानकारी लेने वाले हैं। फिर सरकार की तरफ से जनाधार को लेकर के नई अपडेट निकल करके आई कि अभी राज्य स्तर पर एक ही हेल्प डेस्क है, लेकिन इसको अब विस्तार कर दिया गया है। सरकार के द्वारा कहा गया है कि स्थानीय स्तर पर होगा जनाधार की समस्याओं का समाधान। तो स्थानीय स्तर पर किस प्रकार से जनाधार का समाधान हो सकता है, उसकी हम जानकारी यहाँ पर लेने वाले हैं। तो दोस्तों, जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि जनाधार से जुड़ी तेरह समस्याओं का निस्तारण अब जिला और ब्लॉक स्तर पर ही हो सकेगा। इसके लिए इसके लिए मामले को जयपुर मुख्यालय भेजने की कोई ज़रूरत नहीं होगी। तो आपके भी जनाधार में यदि किसी भी प्रकार की कोई समस्या है तो उसके निस्तारण के लिए अब आपको कलेक्टर के पास नहीं जाना पड़ेगा। अर्थात जिला और ब्लॉक स्तर पर आप किसी भी प्रकार की जनाधार में कोई समस्या है तो उसका निस्तारण आप घर बैठे ही करवा सकते हैं। किस प्रकार से क्या आप इसकी समस्या का समाधान करवा सकते हैं, उसके बारे में पूरी जानकारी मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। दोस्तों, एक जनाधार ऐसा है, ऐसा कार्ड है जो कि राज्य और केंद्र सरकार की करीब 160 जो योजनाएं हैं ये इससे जुड़ी हुई है। और यदि जनाधार आपका बंद हो जाता है, ब्लॉक हो जाता है, तो इन 160 योजनाओं का फायदा आपको नहीं मिल पाता है। तो जनाधार के अंदर किसी भी प्रकार से आपके कोई मिस्टेक नहीं होनी चाहिए और यदि किसी प्रकार की मिस्टेक है तो किस प्रकार से आप उसको दूर कर सकते हैं, उसकी पूरी जानकारी आप इस वीडियो में ले सकते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि जयपुर जिला शाहपुरा की 12 मई 2024 की ये न्यूज़ है, जिसमें जनाधार को लेकर के राहत की बात कही गई है। पावटा की पंचायत समिति में हो सकेगा अपडेशन एवं रजिस्ट्रेशन, यानी कि पावटा की न्यूज़ है, लेकिन ये पूरे राजस्थान के अंदर लागू कर दी गई है। राज्य सरकार ने शुरू की ब्लॉक स्तर पर हेल्प डेस्क, लोगों को जनाधार के लिए नहीं लगाने पड़ेंगे अब चक्कर। तो दोस्तों, पूरे राजस्थान के अंदर ब्लॉक स्तर पर अब हेल्प डेस्क शुरू कर दी गई है, ताकि जनाधार में किसी प्रकार की यदि कोई समस्या है तो उनको अब जिला मुख्यालय के चक्कर नहीं लगाने पड़ेंगे।
तो दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे हैं इनका होगा रजिस्ट्रेशन व शुद्धिकरण। तो यहाँ पर बताया गया कि जन आधार पोर्टल से जुड़ी तेरह समस्याओं का समाधान अब जिला व उपखंड स्तर पर हो सकेगा। नामांकन में आधार दर्ज करना हो, नामांकन में आधार दर्ज करना हो या फिर डाउनलोड करने की कोई समस्या हो या फिर ई केवाईसी करने की कोई समस्या है तो इसके लिए अब आपको जिले के चक्कर नहीं लगाने पड़ेंगे, जिला मुख्यालय नहीं जाना पड़ेगा, आप स्थानीय स्तर पर इन सब समस्याओं का समाधान करा सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर स्पष्ट लिखा हुआ है, जो कि इसमें बताया गया कि साढ़े नौ बजे से शाम के छः बजे तक इस मोबाइल नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं और कॉल करके आप अपने जनाधार में जो भी समस्या है उस समस्या का आप आसानी से समाधान कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर सुबह साढ़े नौ से साढ़े छः बजे तक इस मोबाइल नंबर पर आप कॉल करके भी आसानी से इसका समाधान करा सकते हैं। तो जनाधार में किसी प्रकार की कोई समस्या है तो उसका समाधान अब स्थानीय स्तर पर होने लगा है। तो दोस्तों यदि आपके भी जनाधार में किसी भी प्रकार की कोई समस्या आ रही है तो आप अवश्य ही इसको अपने स्थानीय स्तर पर यानी ब्लॉक स्तर पर यानी कि पंचायत समिति स्तर पर जाकर के आप इस समस्या को दूर कर सकते हैं, क्योंकि यदि जनाधार आपका सही नहीं है तो आपको फ्री मिलने वाला जो राशन है वो भी कहीं ना कहीं बंद हो जाएगा। इसी के साथ काम की खबर है कि जनाधार में परिवार के हर सदस्य की केवाईसी जरूरी है, नहीं होने पर सरकारी योजनाओं का लाभ आपको नहीं मिलेगा, आपको उस लाभ से वंचित कर दिया जाएगा। तो दोस्तों आपके जनाधार में जितने भी परिवार के सदस्यों का नाम है उन सब लोगों का आपको केवाईसी करवाना होगा और यदि आप केवाईसी नहीं करवाते हैं तो इससे मिलने वाला जो सरकारी योजनाओं का लाभ है वो लाभ आपका बंद हो जाएगा। तो आप अवश्य ही इसके बारे में जानकारी ले लें कि आपके जनाधार में कितने परिवार के सदस्यों का नाम है और उनकी केवाईसी हो रही है या नहीं हो रही है। यदि आपकी केवाईसी नहीं हो रही तो आप अवश्य ही केवाईसी करवा लें। यदि आप केवाईसी नहीं करेंगे तो अवश्य ही आपको इनसे जुड़ी हुई 160 जो योजनाएं हैं उनका लाभ आपको नहीं मिलेगा। दोस्तों इसके माध्यम से अनेक प्रकार के लाभ मिलते हैं, जैसे कि जन कल्याणकारी योजनाएं हैं उनका लाभ मिलता है। इसके अलावा ये पहचान और पते के प्रमाण के रूप में भी जनाधार काम में आता है। इसके अलावा जो आयुष्मान भारत महात्मा गांधी राजस्थान स्वास्थ्य बीमा जो योजना है उसका भी इसी के माध्यम से लाभ मिलता है। अन्य जो भी और योजनाएं हैं उन योजनाओं का लाभ भी हमारे को इसी जनाधार से मिलता है। इसके अलावा जो भी मोबाइल ऐप से सरल संचालन व सभी लाभों का जो ब्यौरा है वो भी हमारे को जनाधार से ही मिल पाता है। दोस्तों जनाधार कार्ड के बारे में यदि आप जानकारी लेंगे तो अवश्य ही आपका जो राशन कार्ड है उससे मिलने वाला जो free ration है वो आपको मिलता रहेगा, क्योंकि अब देखो सरकार के द्वारा कहा गया कि janadar card ही होगा राशन कार्ड। यदि जिसके पास janadar card है तो उसको राशन कार्ड की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि राशन कार्ड ही क्या होगा, अब जनाधार होगा। यदि राशन कार्ड नहीं है और जनाधार है तो आपको फ्री मिलने वाला जो राशन है वो आपको मिलता रहेगा।
इस जनाधार के माध्यम से आपको free ration मिलता है, साथ में आपको पेंशन मिलती है। ये सभी योजनाएं इसी जनाधार से जुड़ी हुई है। छात्रवृत्ति मिलती है। इसके अलावा जो राजस्थान के अंदर चलने वाली पहले मुख्यमंत्री cheeranjeevi_yojna थी स्वास्थ्य से संबंधित, वो भी इसी से जुड़ी हुई थी, लेकिन इसको अब बीजेपी सरकार ने राजस्थान में बंद कर दिया है। यानी कि अनेक प्रकार की सुविधाएं हैं जो जनाधार के माध्यम से मिलती हैं। तो दोस्तों कार्ड एक है, लेकिन इसके जो सुविधाएं हैं वो अनेक हैं। तो आपके पास अवश्य ही जो जनाधार है उसके बारे में आपको जानकारी ले लेनी चाहिए कि वो अपडेट है या नहीं है। तो दोस्तों राशन प्राप्त करने के लिए आज ही जनाधार के लिए नामांकन करें या फिर परिवार के सदस्यों का नाम जुड़वा लें। यदि आपके जनाधार के अंदर सदस्यों का नाम नहीं है तो आपको राशन नहीं मिलेगा, क्योंकि राशन प्राप्त करने के लिए जनाधार आपका अपडेट होना चाहिए। इसके लिए आप स्वयं एस एस ओ I D पर जाकर के भी आप अपना परिवार के सदस्यों का नाम जोड़ सकते हैं, के वाई सी कर सकते हैं, या ई मित्र पर जाकर के भी आप नाम जुड़वा सकते हैं और के वाई सी करवा सकते हैं। इसके अलावा आप सूचनाओं में संशोधन के लिए ई मित्र की जो दरें हैं वो दर देकर के भी, यानी शुल्क देकर के आसानी से आप इसको अपडेट कर सकते हैं। दोस्तों यदि जनाधार से संबंधित अन्य और भी आपको जानकारी चाहिए तो आप अवश्य इस टोल फ्री नंबर पर भी कॉल करके और एक सौ इक्यासी पर कॉल करके आप अवश्य ही अपनी समस्याओं का जनाधार से संबंधित समाधान करा सकते हैं। दोस्तों आगे हम जानकारी लेने वाले हैं free ration से संबंधित। केंद्र ने बनाया नया नियम। केंद्र सरकार ने free ration को लेकर के एक नया नियम बना दिया है। तीन माह अनाज नहीं लेने पर रद्द होगा राशन कार्ड। दोस्तों यदि आप तीन महीने तक अपने राशन कार्ड से मिलने वाला जो free ration है वो नहीं लेते हैं तो आपका जो राशन कार्ड है वो रद्द हो जाएगा। तो आपको अवश्य हर महीने आपको राशन लेना चाहिए ताकि आपका राशन कार्ड किसी प्रकार से रद्द ना हो। और इस नए नियम को दो राज्यों ने अमल में लाना शुरू भी कर दिया है। दोस्तों बिहार राज्य ने तो इसको लागू भी कर दिया है। इसके साथ मध्य प्रदेश के अंदर भी इसके से संबंधित रिपोर्ट मांग ली गई है। हर राज्य के अंदर अब इस नियम को लागू किया जाएगा। तो आप अवश्य ही प्रत्येक महीने मिलने वाला khadya Suraksha से जो आपको राशन राशन कार्ड से जो free ration मिलता है उस राशन को आप हर महीने प्राप्त करते रहें। यदि आप तीन महीने राशन नहीं लेते हैं तो आपका राशन कार्ड रद्द कर दिया जाएगा। इसी के साथ हम जानकारी लेने वाले हैं एक ऐसे राशन कार्ड से संबंधित जिस राशन कार्ड के माध्यम से आपको प्रत्येक महीने पैंतीस किलो अनाज फ्री मिलता है। दोस्तों वो है अंत्योदय राशन कार्ड। इस अंत्योदय राशन कार्ड के माध्यम से राष्ट्रीय khadya Suraksha अधिनियम के तहत पैंतीस किलो राशन फ्री में दिया जाता है। तो दोस्तों आप यदि अंत्योदय राशन कार्ड बनवा लेते हैं तो अवश्य आपके परिवार के लिए आपको पैंतीस किलो का जो राशन है वो फ्री में मिलता है। किस प्रकार से अंत्योदय राशन कार्ड आप बनवा सकते हैं उसके लिए आपको बहुत ही जल्द PRAKASH SIR HINDI YouTube channel पर वीडियो उपलब्ध हो जाएगा। उस वीडियो को देख करके आसानी से आप अंत्योदय राशन कार्ड बनवा सकते हैं। दोस्तों इसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना होगा, बेल आइकन प्रेस कर ऑल पर क्लिक अवश्य कर लेना ताकि जैसे ही अंत्योदय राशन कार्ड से संबंधित वीडियो आए वो वीडियो आप तक पहुंचे, उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और आप अवश्य ही उस राशन उस वीडियो के माध्यम से आप antoday ration card की जानकारी लें और आप अंत्योदय राशन कार्ड बना करके 35 किलो राशन प्रत्येक महीने फ्री में प्राप्त कर सके। इसके आगे हम जानकारी लेने वाले हैं राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा कानून से संबंधित nfsa की देश के अंदर स्थिति क्या है। तो दोस्तों, राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा कानून को शुरू करने का सबसे प्रमुख उद्देश्य था कि समय पर देश के लोगों को खाना मिल सके। nfsa के माध्यम से सबसे पहले बताया गया था कि सरकार देश की सड़सठ प्रतिशत जनता को फ्री में अनाज उपलब्ध कराएगी, जिसमें पिचहत्तर प्रतिशत ग्रामीण और पचास प्रतिशत शहरी जनसंख्या होगी। नीति आयोग ने, लेकिन नीति आयोग ने कहा था कि नहीं, इसको सड़सठ प्रतिशत से घटा करके पचास प्रतिशत किया जाना चाहिए, यानी कि ग्रामीण क्षेत्र साठ प्रतिशत और शहरी क्षेत्र चालीस प्रतिशत। लेकिन सरकार ने नीति आयोग के इस प्रस्ताव को स्वीकार नहीं किया। nfsa के अनेक फायदे हैं, जैसे कि खाद्य सुरक्षा, खेतों में बढ़ोतरी, भूख एवं कुपोषण के अंदर कमी और आर्थिक विकास। ये nfsa के देश भर में फायदे हैं। तो अवश्य ही खाद्य सुरक्षा जो योजना है वो देश के अंदर कारगर हुई है। ये खाद्य सुरक्षा जो योजना है मई 2014 में 11 राज्यों के अंदर शुरू की गई थी, लेकिन अब 36 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के अंदर इसको लागू कर दिया गया है। इसको अधिनियम बना करके इसको लागू किया गया है। पहले मोटे अनाज, गेहूं, चावल एक दो तीन रुपए किलो मिलता था, लेकिन अब इस दर को भी बंद कर दिया गया। एकदम फ्री मुफ्त के अंदर सरकार खाद्य सुरक्षा के तहत फ्री में राशन देती रहती है। दोस्तों, ये थी तमाम राशन कार्ड, जनाधार और खाद्य सुरक्षा से जुड़ी हुई अपडेट जो हमने इस वीडियो में जानी है। दोस्तों, अवश्य ही आप इनके बारे में जाने होंगे। यदि अन्य और भी किसी प्रकार की आपको जानकारी चाहिए तो आप कमेंट करें, कमेंट के माध्यम से आपको जानकारी दे दी जाएगी। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर ऑल पर क्लिक अवश्य कर लें, क्योंकि इसी प्रकार की जो नई अपडेट होती है उनकी जानकारी मैं आप तक पहुंचाता रहता हूं। वीडियो को टेलीग्राम, व्हाट्सएप, फेसबुक के माध्यम से अन्य लोगों तक भी आप सेंड अवश्य करें ताकि सभी लोगों को इनके बारे में जानकारी हो सके। धन्यवाद।